इंग्लेंड के पूर तेज गेंदबास जेमस अंडरसन ने विराट कोहली को लेकर एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने विराट कोहली की तारीफ की है दरसल क्रिकेट बर्ड में जब जब विराट कोहली और जेमस अंडरसन आमने सामने होते थे तो गेंद और बल्ले के बीच जोरदार और मनोरन जग जंग देखने को मिलती थी अब रिटार्मेंट के बाद जेमस अंडरसन ने पहली बार विराट कोहली पर बात की एक पॉडकास्ट के दौरान जेमस अंडरसन ने विराट कोहली के बारे में बात करते हुए कहा कि मुझे नहीं लगता कि खेल के इतिहास में दूसरी पारी के दौरान लक्ष का पीछा करते हुए विराट कोहली से बहतर कोई बल्लेबास हुआ है ये तारीफ जेमस अंडरसन ने की है विराट कोहली की सच भी बोल रहा है जेमस अंडरसन क्योंकि वर्ड क्रिकेट में विराट कोहली से बहतर चेज मास्टर कोई नहीं हुआ सबसे शांदार उनके स्टैट्स हैं चेजिंग के दौरान उन्हें चेज मास्टर भी इसलिए कहा जाता है सबसे जदा शतक उन्होंने लगाए हैं वंडे में चेज करते हुए उनका शांदार उसत है इस वजए से विराट कोहली चेज मास्टर तो है ही अब उनकी इस काबिलियत का लोहा जेमस अंडरसन ने भी मान लिया है चलिए आपको विराट कोहली का वंडे फार्मेट में रन चेज करते हुए उनके आंकडे कैसे हैं इस्टैट्स कैसे हैं चलिए आपको बता देते हैं वंडे फार्मेट में रन चेज करते हुए विराट कोहली ने 7,852 रन बनाए हैं 166 मैचों में 155 पारियों में 106 मैचों की 155 पारियों में उन्होंने 7852 रन बनाए है और इस दौरान विराट कोहली का एवरेज रहा है 64.36 का और इस ट्राइक रेट है 93.56 का 93.56 और शतक उन्होंने लगाए है 27 और हाफ सेंचरीज जड़ी है विराट कोहली ने इस दौरान 40 यह आकड़े दर्शाते हैं कि विराट कोहली से बहतरीन चेज मास्टर कोई नहीं है टी 20 स्टैट्स की भी बात कर लेते हैं 54 टी 20 मुकाबलों में रन चेज करते हुए विराट कोहली ने 2013 रन मनाए है वो भी 48 पारियों में और इस दौरान उनका जो एवरेज है वो है 67.10 का और स्ट्राइक रेट है 136.47 का इस्ट्राइक रेट भी संतोष जनक है हालां कि कहा जाता है कि modern day template में T20 cricket में 1500 से ज्यादा का स्ट्राइक रेट होना चाहिए रेकिन फिर भी अच्छा इस्ट्राइक रेट है 136.37 का और run chase करते हुए T20 format में विराट कोहली ने 20.50 जड़ी है तो ये आकड़े हैं विराट कोहली के run chase करते हुए और इन ही आकड़ों की तारीफ James Anderson ने की है